नमस्कार दोस्तों, Shiv coaching classes YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे क्लोरोफॉर्म बनाने की विधि, ठीक है। तो ये आपको डायग्राम के माध्यम से हम समझाएँगे। जैसे ये डायग्राम बना हुआ है, इसमें हम क्लोरोफॉर्म बनाएँगे। क्लोरोफॉर्म का सूत्र होता है C H C L three, ठीक है दोस्तों। C H C L three chloroform है। यह क्लास ट्वेल्थ के लिए काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन आता है दोस्तों ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कि क्लोरोफॉर्म किसे कहते हैं, क्लोरोफॉर्म की रासायनिक समीकरण बनाइए और क्लोरोफॉर्म बनाने की विधि सहित वर्णन कीजिए। तो वही चीज आज हम आपको समझाने जा रहे हैं। खासतौर से ट्वेल्थ क्लास के बच्चे इसे काफी अच्छे से पढ़ें, नोट्स तैयार कर लें और जो भी ग्रेजुएशन लेवल में जिनके भी सिलेबस में हो तो इसे भी पढ़ सकते हैं। चलिए देखते हैं क्या है क्लोरोफॉर्म। जैसे हमने सामान्य सूत्र बता ही दिया क्या है, सी एच सी एल थ्री। दोस्तों सबसे पहले हम बताएँगे इसके विधि। तो आप सबसे पहले क्या करिए कि आप विधि लिख लीजिए तो अच्छा रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। लगभग 100 ग्राम, लगभग 100 ग्राम ब्लीचिंग पाउडर लेकर, लगभग 100 ग्राम ब्लीचिंग पाउडर लेकर थोड़े से जल की मात्रा मिलाकर, थोड़े से क्या मिलाएँगे, जल की मात्रा। लगभग 100 ग्राम ब्लीचिंग पाउडर लेकर थोड़े से जल की मात्रा मिलाकर लुगदी बनाते हैं, ठीक है। लुगदी बनाकर उसमें 200 एम एल, 200 एम एल जल मिलाकर एक गोल पेंदयुक्त फ्लास्क में रखते हैं, ठीक है। कैसे हमने बोला, लगभग 100 ग्राम ब्लीचिंग पाउडर में थोड़ी सी जल मिलाकर लुगदी बनाकर उसमें 200 एम एल जल मिलाकर, अब सोचिए पहले थोड़ी सी मिलाते जिससे वो लुगदी बन जाए। लुगदी जैसे आप देखते हैं आटा को आप यदि पानी मिलाते हैं तो हल्का लुगदी जैसे बन जाता है, उसी तरह से ब्लीचिंग पाउडर में पहले हल्का सा जल मिलाएँगे ताकि वो लुगदी बन जाए। लुगदी के बाद उसमें 200 एम एल जल मिलाएँगे तथा एक गोल युक्त फ्लास्क में रखा जाता है, गोल पेंदयुक्त फ्लास्क में रखा जाता है। तत्पश्चात इसमें 25 एम एल, 25 एम एल एथिल अल्कोहल या एसीटोन मिलाया जाता है। सब सूत्र बताएँगे दोस्तों कि एथिल अल्कोहल का सूत्र क्या होता है, एसीटोन का क्या होता है। तो तत्पश्चात 25 एम एल एथिल अल्कोहल या एसीटोन मिलाया जाता है तथा बालू ऊष्मक युक्त, देखिए ये बालू ऊष्मक है, यहाँ पर बालू रखा हुआ है, ठीक है। तो बालू ऊष्मक युक्त पात्र में आसवन कराया जाता है। हम यहाँ से बर्नर की सहायता से गर्म करते हैं, ठीक है, तो ये आसवन शुरू हो जाता है। तो बालू ऊष्मक युक्त फ्लास्क में जमकर या जमाकर आसवन कराया जाता है, जिससे क्या होता है कि अपक्रिया के फलस्वरूप हमें क्लोरोफॉर्म प्राप्त हो जाता है। क्या प्राप्त हो जाता है? क्लोरोफॉर्म, जिसे संगीत संघनित्र से गुजारा जाता है। संघनित्र से गुजारने का मतलब है दोस्तों उसे शीतल किया जाता है, ठंडा किया जाता है, ठीक है। शीतल पदार्थ युक्त, जैसे यहाँ क्या लेते हैं हम जल, कि जल प्रवाहित करते हैं, जिससे क्या हो जाता है, नली से जाता हुआ क्लोरोफॉर्म ठंडा हो जाता है और जिसे ग्राही में क्या कर लेते हैं, एकत्र कर लेते हैं, ठीक है।
तो इस प्रकार दोस्तों क्लोरोफॉर्म बनाने की विधि आपने देखा। एक बार पुनः हम बोलते हैं, आप इसे लिख लिए, नोट डाउन करिए कि लगभग 100 ग्राम ब्लीचिंग पाउडर में थोड़ा सा जल मिलाकर लुगदी बना लेते हैं। तत्पश्चात उसमें 200 ml जल मिलाकर एक गोल पेंदयुक्त फ्लास्क में रखते हैं। ठीक है, अब गोल पेंदयुक्त फ्लास्क में रखकर बालू उष्मक सॉरी 25 ml का मिलाते हैं एथिल अल्कोहल या एसीटोन। 25 ml ethyl alcohol या एसीटोन मिलाने के फलस्वरूप बालू ऊष्मक युक्त फ्लास्क में रखकर क्या करते हैं, आसवन कराते हैं, जिससे क्लोरोफॉर्म अपक्रिया के फलस्वरूप क्लोरोफॉर्म प्राप्त होता है, जिसे ग्राही में क्या कर लेता है, एकत्रित कर लिया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया अपना विधि। अब हम पढ़ेंगे क्या, पढ़ेंगे हम इसकी रासायनिक समीकरण। तो दोस्तों सबसे पहले हमने बताया लिया क्या क्या हमने, तो हमने आपको पहले बता दिया bleaching powder C A O C L two, bleaching powder लिया हमने, और क्या लिया, जल लिया, ठीक है, और ethyl alcohol C two H five O H, ethyl alcohol है। यदि एसीटोन लेते तो C H three C O C H three, ठीक है, इन दोनों में से किसी एक को आपको लेना है। जैसे हम अभिक्रिया कराएँगे एथिल अल्कोहल की, और आप यदि कमेंट में आप चाहते हैं कि एसीटोन की अपक्रिया कराएँ तो हम इसको भी अपक्रिया करा देंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अभिक्रिया शुरू करते हैं। तो देखिए अभिक्रिया में प्रथम पद है कि विरंजक चूर्ण का जल से क्रिया। दोस्तों हम इसके पहले बताए जैसे कि सबसे पहले विरंजक चूर्ण लेते हैं 100 ग्राम, उसमें थोड़ा सा मात्रा जल लेते हैं। तो जैसे विरंजक चूर्ण का आपको सूत्र पता होगा C A O C L two, इसमें अपन क्या मिलाते हैं, एच टू ओ मिलाते हैं। तो देखिए क्या बनेगा। अब आपको अपक्रिया कैसे कराना है थोड़ा सा समझना है आपको, ठीक है। यहाँ से H निकलेगा और यहाँ से क्या निकलेगा, Cl, ठीक है, तो क्या बनाएगा, HCl। ये तो सिंपल सा दोस्तों HCl बना सकता है, लेकिन इस अपक्रिया में HCl आपको नहीं बनाना है, इतना ध्यान रखना है। तो देखिए क्या होगा, इसको तोड़ें, यदि हम इसको तोड़ें तो क्या बनेगा, CaO बनेगा, ठीक है, और Cl2 negative है, इसको अलग कर दें, ठीक है। इसको यदि तोड़ें तो H और OH बनेगा, ध्यान दीजिएगा H और OH बनेगा। इसको तोड़ने की हम कला बता रहे हैं आपको। CaO अलग हो जाएगा, Cl2 अलग हो जाएगा, यहाँ पर CaO बचा और यहाँ पर HOH। तो देखिए Ca है, एक OH, H आकर जुड़ गया तो OH बन गया, और एक OH और है तो ये क्या हो गया, COH का होल ट्वाइस। देखिए कैसे सिंपल सा रिएक्शन होता है। आपसे रिएक्शन यदि नहीं बनता हो तो रिएक्शन कराते ही बना, इसको आपको लिखना नहीं है, ये सब हम समझाने की समझाने की भी सोचते हैं कि आसान हो जाए, इसलिए हम ये सब दुनिया भर की चीजें लिखते रहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसको आपको डायरेक्ट लिखना है, क्या बना, CaOH का होल ट्वाइस, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। देखिए सिंपल सा रिएक्शन, और Cl2 क्या हो गया, अलग हो गया। पहले हमने आपको बताया कि CaOCl2 में क्या हुआ कि Ca और O अलग हो गया और Cl2 अलग हो गया। अब ये O है एक H से तो OH और एक OH और है तो CaOH का होल ट्वाइस, ये हो गया पहला पद। तो आपको इतना लिखना है CaOCl2 plus H2O, तो क्या बन गया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, CaOH का होल ट्वाइस और क्या बन गया, Cl2 बन गया।
अब दूसरा पद देखना है आपको। पहला पद में हमने देख लिया कि विरंजक चूर्ण के थोड़ा सा पानी मिला तो लुगदी बनाया तो क्या बन गया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन गया, सी एल टू गैस मुक्त हो गया। अब दोस्तों हमने जैसे चित्र में आपको बताया था कि एथिल अल्कोहल डालते हैं पच्चीस एम एल, तो जो एथिल अल्कोहल है किससे क्रिया करता है, क्लोरीन से। तो चलिए एथिल अल्कोहल का सूत्र आपको पता होना चाहिए, क्या होता है, C two H five O H, ये होता है एथिल अल्कोहल। दोस्तों इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं C H three C H two O H, ये भी है एथिल अल्कोहल, क्योंकि दो कार्बन और पांच हाइड्रोजन आप काउंट कर सकते हैं और ओ एच हो गया। इसकी क्रिया किससे कराएंगे, सी एल टू से, ठीक है। अब देखिए ये जो एच है, देखिए यहां से एक दो एच निकलेगा, यहां से दो सी एल, तो क्या बना सकता है आपको, यहां बना लेगा टू एच सी एल। थोड़ा सिंपल सा रिएक्शन है, देखिएगा एच टू यहां से निकला सी एल टू, तो क्या बना लिया two H C L, H C L बना लिया। अब क्या बचा यहां पर, सी एच थ्री बचा, यहां क्या बचा, सी बचा। दोस्तों अब ओ एच जोड़ देंगे तो रिएक्शन तो सही होगा ना, तो एच ओ कर दीजिए। अब इसका नाम आपको पता होना चाहिए, क्या है ये, एसिटल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड। दोस्तों यदि आपसे इन कार्बनिक यौगिकों का नाम नहीं बनता है तो आप आईयूपीएसी नामकरण हमारे चैनल में देखें। आपसे यदि आईयूपीएसी नामकरण नहीं बनता तो आप यदि प्रारंभ से अंत तक वीडियो देखते हैं तो मैं हंड्रेड परसेंट कहता हूं आपको समझ में आ जाएगा। दोस्तों यदि आपको समझ में आए तभी लाइक करिए, अन्यथा हमारी वीडियो को लाइक ना करें, ठीक है। तो चलिए ये दूसरा पद हो गया। दूसरा पद हमने क्रिया करा दिया, क्लोरीन जो प्राप्त हुआ उसको किससे करा, एथिल अल्कोहल से। एथिल अल्कोहल का सूत्र C C two H five O H, इसको सिंपल से C H three C H two O H में लिख सकते हैं। यहाँ से जो दो एच है सी एल से क्रिया करके एच सी एल निकाल दिया। अब ये जो क्या है C H three C H O, इससे प्राप्त हो गया C H three C H O. दोस्तों अब देखिए आप सोचते होंगे, ये आपके प्रश्न आता होगा माइंड में कि C H three C O H क्यों नहीं कर दिया। तो दोस्तों इसका बैलेंसी, कार्बन का बैलेंसी कितना होता है, चार होता है, इस प्रकार से ये नहीं बनता है, ठीक है। तो ये सी एच ओ बनाता है, C H three C H O. अब इसकी यदि आप डायग्राम देखेंगे तो C H three C double bond O H, ये होता है इसका डायग्राम। तो दोस्तों आपको इतना लिखना है, सिंपल सा, आपको ज्यादा नहीं लिखना है, थोड़ा हम समझाते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, बाकी आपको ज्यादा नहीं लिखना है, बस एक लाइन की रिएक्शन लिखना हर पद में। पहले पद में आपको ये, दूसरे पद में ये हो गया। दोस्तों हम तीसरा पद देख रहे हैं कि तीसरा पद क्या होगा। तो दोस्तों आपने देखा एसिटल्डिहाइड मिला आपको, क्या मिला, एसिटल्डिहाइड। एसिटल्डिहाइड का फार्मूला क्या है, C H three C H O. पुनः इसकी क्रिया क्लोरीन से कराएंगे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, किससे कराएंगे, क्लोरीन से कराएंगे। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ कितने हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन निकलेगा, तीन हाइड्रोजन निकलेगा और यहाँ पर तीन क्लोरीन जुड़ जाएगा। सिंपल सा तरीका है, तीन हाइड्रोजन निकालिए, तीन क्लोरीन जोड़ दीजिए, बाकी सी एच ओ, ठीक है। अब ये बताइए तीन हाइड्रोजन निकलेगा तो कहीं ना कहीं तो जाएगा, तो सिंपल अकेला तो रह नहीं सकता, तो किससे क्रिया करेगा, सी एल से। तीन हाइड्रोजन निकला तो थ्री एच सी एल। अब देखिए क्लोरीन कितने हो गए, तीन, और यहाँ तीन दूनी छह, यहाँ कितने हैं दो, तो तीन का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो समीकरण भी बैलेंस ही सही हो गया। तो दूसरा पद, हाँ सॉरी तृतीय पद, मतलब तीसरा पद, एसिटल्डिहाइड की क्रिया किससे हमने करा दिया, करा है हमने क्लोरीन से, तो मिला क्या? क्लोरल, क्लोरल प्राप्त होता है दोस्तों। आपको लिख सब लिख सकते हैं इस तरह कि एसीटल्डिहाइड की क्रिया पुनः क्लोरीन से कराने पर हमें क्या प्राप्त होता है? क्लोरल प्राप्त होता है। आपकी बुक में सिंपल सा लिखा होगा दोस्तों, आपको बस हमारे रिएक्शन को समझना, रिएक्शन कैसे होता है। मेरा मुद्दा ये है कि आप समझ सकें कि रिएक्शन कैसा होता है। ठीक है दोस्तों, अब इसके हम अंतिम पद देखते हैं। दोस्तों ये अब चतुर्थ पद की बात करें तो चतुर्थ पद में आप देखे रहे होंगे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त हुआ था हमको। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ये आपको सूत्र पता होना चाहिए, पहले पद में प्राप्त हुआ और तृतीय पद में प्राप्त हुआ क्या? Chloral, C C L three C H O, ये क्लोरल है। इसके दो अणु रिएक्शन कराएँगे दोस्तों तभी ये सिंपल सा रिएक्शन हो सकता है। आपको याद कैसे करना है, क्योंकि ओ एच के यहाँ कितने अणु, दो अणु हैं, इसलिए हमको इसके दो अणु लेना पड़ेगा, ऐसे आपको याद कर लेना। चलिए रिएक्शन देखिए, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम ऐसा लिख सकते हैं सी ए ओ एच और ओ एच। देखिए सिंपल सा तरीका, इसको हमने लिख लिया, क्यों? क्योंकि आसान होगा समझने के लिए। ठीक है, अब आपको सी सी एल थ्री, इसको भी दो बार लिख लीजिए, C C L three C H O और C C L three C H O. देखिए ये भी क्लोरल है, ये भी क्लोरल है। अब आपको क्रिया कैसे कराना है ध्यान दीजिएगा। तो, तो आपको देखना है केवल यहां से सी एच और यहां से सी एल थ्री उठा लेना है, बस कुछ भी नहीं करना है। सी एच और सी एल थ्री उठा लिया आपने, यही क्लोरोफॉर्म है दोस्तों। बाकी जो बचेगा सबका सब सीधा सा सीधा आपको उतार देना है। यहां से हमने क्या लिया है, सी एच और सी एल थ्री उतार दिया। कितने हमने यहां पर लिया, तो एक अणु इसमें भी है और C H C L three यहां भी है, तो दो अणु ले लिया। अब आपके पास बचा क्या, आपके पास कैल्शियम बचा, ठीक है, और यहां से कुछ बच रहा है क्या, तो देखिए तो कुछ बच रहा है, तो बच रहा है क्या, एक ऑक्सीजन बच रहा है एक कार्बन। तो देखिए एक ऑक्सीजन बच गया, एक ऑक्सीजन ऑलरेडी पहले से है और कुछ नहीं, सी एच जोड़ दीजिए, ये सी एच। अब देखिए दोस्तों इसका नाम आपको कैसे याद करना है, इसका नाम याद करना है कैल्शियम फॉर्मेट। ये कैल्शियम फॉर्मेट नाम कैसे याद करना है, फॉर्मिक अम्ल का आप सूत्र जानते हो H C double O H, ठीक है। जब यहां से हाइड्रोजन निकल जाता है, हाइड्रोजन क्या होता है, निकल जाता है, कैल्शियम जुड़ जाता है, H C double O, H C double O का होल ट्वाइस कैल्शियम, ये क्या हो जाता है, कैल्शियम फॉर्मेट, ठीक है। तो आपको रिएक्शन इतना याद करना है, ठीक है। तो ये हो गया चौथा पद दोस्तों। चौथे पद में हमें मिला क्या, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक है, एक क्लोरल है, एक क्लोरल है, इसकी क्रिया करा तो हमने क्या मिल गया, हमें क्लोरोफॉर्म मिल गया, ठीक है, और ए, कैल्शियम एसीटेट मिल गया, सॉरी कैल्शियम फॉर्मेट मिल गया। तो इस प्रकार दोस्तों क्लोरोफॉर्म की हमने अभिक्रिया देखी। क्लोरोफॉर्म की अभिक्रिया में हमने क्या देखा, क्लोरोफॉर्म बनाने की विधि और अभिक्रिया, इन चारों पॉइंटों को आप अच्छे से तैयार करें। आप चारों पॉइंट जब अच्छे से तैयार कर लेंगे दोस्तों तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही, लेकिन हम आपको ये कहना चाहेंगे कि इसकी अभिक्रिया दो विधि से होती है, एक तो एसीटोन से, एक तो एथिल अल्कोहल से। तो हमने एथिल अल्कोहल सिंपल सा बताया क्योंकि आपको समझ में आ सके।
इस वीडियो को आप एक से दो बार, तीन बार देखें या डाउनलोड कर सकते हैं आप, आपको समझने के लिए ये काफी अच्छा वीडियो है दोस्तों। यदि आप अच्छे से समझ रहे हैं, क्योंकि मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको विधिवत हर एक टाइप से इसकी रिएक्शन समझा सकूं कि कहां से कौन सा एलिमेंट उठता है और कौन सा यौगिक बनाता है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से महत्वपूर्ण क्वेश्चन हम इस समय अपलोड कर रहे हैं ट्वेल्थ क्लास के, खासतौर से इलेवंथ की, और केमिस्ट्री और फिजिक्स की भी वीडियो अपलोड करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमारे वीडियो को यदि आप देख रहे हो और यदि आप पसंद आए तो लाइक जरूर कर लें दोस्तों, क्योंकि हमारा मनोबल बढ़ता है लाइक करने से। और कमेंट भी करें दोस्तों आपको कैसा लगा। यदि नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज के लिए इतना ही, जय हिंद।